Hello everyone, good evening. मैं मनीष, आप सब देख रहे हैं winsome classes. सो, आज हम सब डिस्कस करेंगे अपने फिक्शन वाले सेगमेंट में animal farm को। Animal farm by George Orwell एक बहुत ही फेमस एलिगोरिकल वर्क है। आप सभी लोगों ने इसके बारे में कहीं ना कहीं अपने ग्रेजुएशन में, अपने पीजी में इस वर्क का जिक्र जरूर सुना होगा। ये इतना इम्पोर्टेंट वर्क है आ, जो कि जॉर्ज ऑरवेल ने लिखा हुआ है, जिसको हम डिस्कस करेंगे। इसके पहले स्टार्ट करेंगे हम सब जॉर्ज ऑरवेल की बायोग्राफी से, उनके बारे में जानेंगे, वर्क का Introduction क्या है, इस वर्क के important characters क्या क्या हैं, और एक वर्क में इस पूरे बुक में सेवन कमांडमेंट्स दिए गए हैं, बड़े इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग कमांडमेंट्स हैं, इनको हम सब देखेंगे। बिल्कुल बहुत ही मजा आने वाला है आप सभी लोग को। एक बार वीडियो शेयर जरूर करिएगा दोस्तों के साथ, और नए हो तो subscribe करना ना भूलिएगा। सो स्टार्ट करते हैं दोस्तों animal farm by George Orwell. सबसे पहली बात डिस्कस कर रहे हैं जॉर्ज ऑरवेल के बारे में, हमारे ऑथर जॉर्ज ऑरवेल। तो जॉर्ज ऑरवेल के रियल नेम के बारे में बात करेंगे दोस्तों, तो उनका नाम है Eric Arthur Blair. Okay, so Eric Arthur Blair जो है इनका रियल नेम है, बट इन्होंने अपने पेन नेम, अपने सोब्रिक्यूट जॉर्ज ऑरवेल से अपने वर्क्स को लिखना स्टार्ट किया था। अगर देखा जाए तो इनका जन्म होता है दोस्तों ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून 1903 को, 25 जून 1903 में। और इम्पोर्टेंट बात होती है कि ये कहाँ पर, इनका जन्म कहाँ होता है, इनका जन्म होता है भारत में। प्लेस ऑफ बर्थ कहाँ है दोस्तों, मोतिहारी। 1903 में मोतिहारी देखो बंगाल प्रेसिडेंसी के अंतर्गत आती थी ब्रिटिश इंडिया में, बट प्रेजेंट टाइम में देखें तो मोतिहारी जो चेंज हो चुका है वो है कहाँ पर, ईस्ट चंपारण के बिहार इंडिया में। ओके, सो टेक्निकली अगर देखोगे तो जॉर्ज ऑरवेल का जन्म कहाँ पर हुआ है, तो इनका जन्म हुआ है बिहार में ना। आ, आज के आ, क्योंकि जियोग्राफी चेंज होती रहती है, most of the Indian authors हमने पढ़ा है कि वो पंजाब पाकिस्तान में उनका जन्म हुआ है। ओके, सो ये सारी चीज़ें हम सब अक्सर देखते रहते हैं। इनकी डेथ के बारे में बात करें अगर, सो इनकी मृत्यु हो जाती है दोस्तों ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी 1950 को, जब ये सिर्फ 46 इयर्स ओल्ड थे। 46 इयर्स ओल्ड में इनकी डेथ के पहले इन्होंने ढेर सारे इंपॉर्टेंट वर्क्स लिख दिए हमें। 1984 जैसा इन्होंने साइंस फिक्शन दे दिया, animal farm जैसा इन्होंने एलिगोरिकल वर्क दे दिया, मतलब काफ़ी अच्छा इन्होंने अपना काम वहाँ पर दिया 46 की एज में ही। प्लेस ऑफ डेथ के बारे में बात करोगे तो university college hospital London England में। ओके, ये देखो भारत के मूल निवासी नहीं थे, इनके पिता कोई अफसर वगैरह होंगे, तो उनके साथ ही एरिक आर्थर ब्लेयर आए थे इंडिया, और इनका जन्म वहाँ पे इनका होता है।
रेस्टिंग प्लेस के बारे में देखो तो इनका, आ, इनको कहाँ पर दफनाया गया, इनका रेस्टिंग प्लेस कहाँ है दोस्तों, वो है सुटन कॉटनी, ऑक्सफोर्डशायर, इंग्लैंड में। इनका पेन नेम है जॉर्ज ऑरवेल। तो क्वेश्चन सबसे जो पहला क्वेश्चन यही बन जाता है कि जॉर्ज ऑरवेल का रियल नेम क्या है, ठीक है। आपसे देखो यही दो क्वेश्चन अक्सर पूछ लेता है किसी भी एग्जाम में कि जॉर्ज ऑरवेल का रियल नेम क्या है, तो एरिक आर्थर ब्लेयर, या फिर एरिक आर्थर ब्लेयर का पेन नेम क्या है, तो वो होगा आपका George Orwell. Okay, so I hope इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो चुकी होंगी यहाँ से। आ, आगे देखा जाए दोस्तों तो इनके ऑक्यूपेशन के बारे में, सो ऑक्यूपेशन आप सभी लोग जानते हैं, ये क्या एक नॉवलिस्ट हैं, एसेइस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं, क्रिटिक हैं, दैट मीन्स, uh, काफ़ी रेडेड पर्सन थे। इनका अल्मा मीटर कहाँ है दोस्तों, तो ईटन कॉलेज इनका अल्मा मीटर। एक जेनर सबसे बड़ी बात होती है तो डिस्टोपिया। आप सभी लोग को एक टर्म याद होगा दोस्तों यूटोपिया के बारे में, ठीक है। यूटोपिया, यूटोपिया एक ऐसा मतलब टर्म था जिसको दिया गया, यूटोपिया के बारे में बताया गया कि यूटोपिया में सब ठीक होता था, ठीक है, इमेजिनरी लैंड था। बट इन्होंने जो, जो इनका जो जॉनर था लिखने का वो क्या है, डिस्टोपिया। नाम से क्लियर हो गया कि डिस्टोपिया क्या है यहाँ पर, यूटोपिया का आ, ठीक इसका अपोजिट है। तो व्हेन वी कॉल्ड यूटोपिया, वहां पर सारी चीजें अच्छी होती तो डिस्टोपिया क्या होगा, एक ऐसा जगह, एक ऐसी जगह, एक ऐसा प्लेस होगा जहां पर सिर्फ सफरिंग हो, आ, सिर्फ इनजस्टिस हो। ओके, इसको हम सब यहाँ लिख लेते हैं। अभी एक सीरीज स्टार्ट करूंगा सारे लिटरेरी टर्म्स के बारे में भी, ठीक है। देखो डिस्टोपिया क्या है यहाँ पर कि a place where there is a great suffering और इनजस्टिस, ठीक है, एक ऐसा मतलब सिर्फ यूटोपिया का आपका अलग, ठीक है। उसके बाद रोमन डेक्लाफ और इसका एक और थीम क्या था इनका, सटायर, सटायरिकल चीजें भी लिखा करते थे, एलिगोरिकल इनका था। सब्जेक्ट के बारे में ध्यान से पढ़ोगे तो आप सब्जेक्ट इनके क्या कहते हैं दोस्तों, तो एंटी फासिज्म हो गया, एंटी स्टेलिज्म हो गया, democratic socialism, literary criticism, news, polemic, मतलब ढेर सारे इनका सब्जेक्ट था। बट मैंने जो इनका सब्जेक्ट जो रहा, इन्होंने लिखा डेमोक्रेटिक सोशलिज्म पे, क्योंकि जो स्टालिन हुआ करते थे, स्टालिन रूस में जो स्टालिन था वो अपोजिट था, सोशलिस्ट नहीं था, और इनका जो कॉन्सेप्ट था, इनका पॉइंट ऑफ व्यू था वो क्या था, सोशलिज्म, सोशलिस्ट हुआ करते थे। एक्टिव ईयर 1928 टू डेथ 1950 तक। स्पोजेस के बारे में देखेंगे तो दो इनके स्पोज थी, एक का नाम था इलिन, एक का नाम था सोनिया। बाकी इन्फॉर्मेशन आपके स्लाइड में विजिबल होगा। आगे देखें यहाँ पर तो Eric Arthur Blair, best known by the pen name George Orwell, was an English novelist, essayist, journalist and critic. Clear है? His works is marked by lucid prose, awareness of social injustice, opposition to, uh, totalitarianism and outspoken support of democratic socialism. He is best known for the allegorical novella. इनका एलोगोरिकल नोवेला क्या नाम है दोस्तों? animal farm, जो कि आया 1945 में, and the dystopian novel, dystopian novel 1984। Dystopian novel ये बहुत बार आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि 1984 क्या है। साइंस फिक्शन भी लोग इसको बताते हैं क्योंकि लिखा है इन्होंने 1949 में और जिक्र किया है 1948 को, मतलब उन्होंने फ्यूचर के बारे में बात की है, साइंस फिक्शन है, डिस्टोपियन नोवेल भी है, ठीक है। 2008 में the Times ranked him second on a list of the great fifty, uh, the 50 greatest British writers since 1945। तो 1945 से जो, uh, टाइम्स की तरफ से एक लिस्ट आया हुआ था द टाइम्स की तरफ से कि 50 ग्रेटेस्ट, uh, ब्रिटिश राइटर्स में इनका नाम सेकेंड पोजीशन पे आता है। तो ये तो बात हो गई किसके बारे में, आ, आ, एरिक आर्थर ब्लेयर या फिर आप कह सकते हो कि जॉर्ज ऑरवेल की, आ, बारे में कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें हमने यहाँ पर जान ली इनके लाइफ के बारे में। अब हमें जो मेन स्टडी करनी है, हमारा जो टारगेट है आज का, वो है animal farm, जो कि हमारे सिलेबस में दिया गया है। सो animal farm क्या है, इसके बारे में क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हो सकती है, उसको अब हम यहाँ पर डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। So animal farm is a satirical, परिभाषा में सटायर दिखाया गया। सटायर कैसे है, क्योंकि इन्होंने पूरे का पूरा जो फॉर्म था वो दिखा दिया जानवरों के ऊपर, सटायर एंड एलिगरी, ठीक है। तो animal farm is a satirical allegorical novella, novella, novel by George Orwell, first published in England. पहली बार कहाँ पब्लिश होता है दोस्तों? इंग्लैंड में पब्लिश होता है ऑन सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त 1945। सेवनटीन्थ अगस्त 1945 में ये पब्लिश होता है। द बुक, अब ये, the book is about the story of a group of farm animals. Farm animals थे जिन एनिमल्स को फार्म में रखा जाता है, उन एनिमल्स की कहानी है। Who rebel against their human farmer, और जो क्या करते हैं, रेबल करते हैं, विद्रोह करते हैं, किसके खिलाफ, अपने ही, अ, ह्यूमन फार्मर्स के खिलाफ। Hoping to create a society where the animals can be equal, free and happy. So इनका जो रेबल था, इनके रेबेलियन के पीछे का कॉन्सेप्ट क्या था? सो ये होप कह के ये रेबल करते हैं ह्यूमंस के खिलाफ कि जब ये रेबल करेंगे, जब ये जीतेंगे तो इनका जो भी कॉन्सेप्ट होगा, जो भी चीज़ें मतलब जीतने के बाद का जो रिजल्ट निकल के आएगा वो क्या होगा, इनके लिए अच्छा होगा, इनके पक्ष में होगा। कुल मिला कहने का मतलब क्या हुआ कि जब ये उस चीज़ को जीत जाएंगे तो इनको ह्यूमन से अच्छा ट्रीट किया जाने लगेगा जब ये खुद में रहेंगे। अल्टीमेटली लास्ट में क्या होता है, अचानक से द रेबेलियन इज बिट्रेड, इसको बिट्रे किया जाता है, and the farm ends up in a state as bad as it was before. मतलब जैसे ह्यूमन बींग्स के हाथ में जब फार्म था तो ज़्यादा अच्छा था, बट जब ये नेपोलियन एक पिग कैरेक्टर है इसमें, जब एक नेपोलियन के अंडर में ये फॉर्म आ जाता तो इसका स्टेट क्या हो जाता है, और state as bad as it was before, जितना पहले बुरा था उससे भी ज़्यादा बुरा इसका हो जाता है under the dictatorship of a pig named Napoleon. Napoleon name का एक पिग है, ठीक है, वो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर नेपोलियन को अगर आप देखोगे तो एंटागोनिस्ट जो स्टालिन का कैरेक्टर यहाँ, मतलब स्टालिन को इन्होंने आ, आ, बताने की कोशिश की थी, तो स्टालिन को कहीं ना कहीं नेपोलियन में ही हम सब इसको यहाँ पर देख देते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अकॉर्डिंग टू ऑरवेल, ऑरवेल के अकॉर्डिंग क्या क्या चीज़ें हैं जो उन्होंने बताया अपने इस वर्क के बारे में, इसको यहाँ हम मेंशन करते हैं। According to Orwell the fable, fable means वही जानवर की जो कहानी होती है, reflects event leading up to the Russian Revolution of 1917 and then on into the Stalinist era of the Soviet Union. Okay, so आप सभी लोग बहुत अवेयर होंगे इस एक घटना से जिसका नाम है रशियन रिवॉल्यूशन। सभी लोगों ने हिस्ट्री में इसको पढ़ जरूर रखा होगा। Russian revolution that happened in 1917, 1917 में ये घटना घटी थी और उसके बाद on into the Stalinist era एक वहां पे डिक्टेटर बन गया जिसका नाम क्या था, स्टालिन था। सो स्टालिन का जो युग चला रसिया के अलावा सोवियत यूनियन में, उसके बारे में यहाँ पे बताता है, ठीक है। ऑरवेल अ डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट, ऑरवेल क्या है, जॉर्ज ऑरवेल को अगर आप देखेंगे ध्यान से तो एक डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट थे, बायोग्राफी में हमने डिस्कस किया था। Was a critic of Joseph Stalin, वो क्या थे, क्रिटिक थे किसके, जोसेफ स्टालिन। अब who is Joseph Stalin, clear चुकी बात आपको दोस्तों, स्टालिन जो वहां का तानाशाह था रसिया का, उसके बारे में बात कर रहे थे, ठीक है। जोसेफ स्टालिन बहुत एक डिक्टेटरशिप था वहां पे। अगर स्टालिन के बारे में आप जानना चाहो तो इसका जो 1878 से लेकर 1953 ये इसका क्या था, पूरा का पूरा टाइम पीरियड था। ये वहाँ पे रूस की चीजें यहाँ पे इसने हैंडल की थी। And hostile to Moscow directed Stalinism, an attitude that was critically shaped by his experiences during the May Days conflict uh, conflict between the POUM and Stalinist forces during the Spanish Civil War. कभी टाइम मिले तो स्पेनिश सिविल वॉर के बारे में पढ़ना, मे डेज के बारे में पढ़ना, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें बत-, आ, इंडिया की हिस्ट्री आप सभी लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे, एंशियंट, मेडिवल, मॉडर्न, बट अगर वर्ल्ड के बारे में देखोगे तो स्पेनिश सिविल वॉर एक बहुत मतलब इंपॉर्टेंट आपको वहाँ पे चीज़ उभर के आती है, तो इसको अभी यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। The Soviet Union had, uh, the Soviet Union had become a totalitarian autocracy built upon a cult of personality while engaging in the practice of mass incarcerations and secret summary trials and executions. In a letter to Ivan David, Orwell described uh, Animal Farm as satirical tale against Stalin. Means इन्होंने क्या बताया, स्टालिन के खिलाफ एक सटायरिकल टेल के रूप में इन्होंने किसको रिप्रेजेंट करवाया अपने इस वर्क को। And in his essay Why I Write 1946 wrote that Animal Farm was the first book in which he tried with full consciousness of what he was doing to fuse political purpose and artistic purpose into one whole. Okay, मतलब ये जो इनका एक, इन्होंने एक, अ, वर्क बुक लिखा था कि वाई आई राइट, जो कि 1946 में आया था, उन्होंने इस बात को कहा कि ये पूरे कॉन्शियसनेस में इस बात को बताते हैं कि इन्होंने इसको लिखने के इनका रीजन क्या था, so that he can fuse political purpose and artistic purpose into one new whole, पूरे कंप्लीट होल में ये दोनों चीजों को वहाँ पर कर सके चीजें। चलिए आगे बढ़ते हैं, टाइम मैगजीन के बारे में बात करते हैं। Chose the book as one of the 100 best English language novels 1923 से 2005, ये इस एरा में जितने भी बुक पब्लिश होते हैं उसमें इस बुक को शामिल किया गया। It also featured as number 31 on the Modern Library list of 20th century novels and number 46 on the BBC's The Big Read Poll. It won a retrospective Hugo Award in 1996 and is included in the Great Book of the Western World selection. कुछ इंफॉर्मेशन से कुछ फैक्ट्स हैं, एग्जाम में क्वेश्चंस बनने के चांसेस कम रहते हैं, बट हाँ अगर, अ, नेट, यूजीसी नेट वगैरह दे रहे हैं तो उसमें हो सकता है ये सारे फैक्ट्स जो हैं आपसे वहाँ पे पूछे जा सकते हैं अबाउट animal farm. आगे बढ़ते हैं तो animal farm के इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स के बारे में बात करें। देखो animal farm को जो, अ, आपको यहाँ पर दो ब-, इसको पार्ट में आप इसको डिवाइड करके पढ़ोगे। एक इसके जो कैरेक्टर्स होंगे वो आपके हैं animal characters. Animal characters important है, मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस हमें वहाँ से देखने को मिल जाएँगे। और जो दूसरा टाइप यहाँ पे बन के आएगा आपके एनिमल कैरेक्टर्स के अलावा, वो आपका बन के आता है यहाँ पे कौन से कैरेक्टर, जो कि कैरेक्टर है ह्यूमन कैरेक्टर्स, जो कि मानव है यहाँ पर।
ठीक है, चलो सबसे जो फर्स्ट कैरेक्टर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा उसका नाम दिया है इन्होंने, his name is Napoleon. Napoleon क्या है? नेपोलियन इज अ पिग। ठीक है, Napoleon the pig who emerges as the leader of Animal Farm after the rebellion. Rebellion के शुरू में नहीं, <coughs> रेबेलियन जब खत्म होता है तो उसके बाद जो एनिमल फार्म का डिक्टेटर, लीडर, तानाशाह बन के जो निकलता है उसका नाम क्या है? नेपोलियन है। Based on Joseph Stalin. Joseph Stalin कौन है? अभी मैंने बता दिया आपको, रसिया का डिक्टेटरशिप था, डिक्टेटर था। तो जोसेफ स्टालिन के कैरेक्टर पे बेस्ड है किसका कैरेक्टर? नेपोलियन का। Napoleon uses military force, his nine loyal attack dogs. ध्यान देना, नेपोलियन के अंडर में कितने डॉग्स थे? नाइन डॉग्स थे। To intimidate the other animals and consolidate his power. In his supreme craftiness Napoleon proves more treacherous than his counterpart Snowball. Snowball भी एक कैरेक्टर है। तो कुल मिलाकर अगर आपसे इतना पूछा जाए, समराइज वे में आप याद रखो कि नेपोलियन कौन है, एक पिग है जो कि लीडर बनता है कहाँ का, उस एनिमल फार्म का। आ, उसके बाद रेबेलियन के बाद उसका काउंटर पार्ट का मीन्स काउंटर पार्ट कौन है? सहयोगी, जो समकक्ष होते हैं उसको काउंटर पार्ट कहते हैं हम सब। ठीक है, ट्रेचरस मीन्स होता है विश्वासघात। ठीक है, सो ये ज्यादा मतलब दुष्ट कैरेक्टर एक तरह से आप समझ सकते हो किसके अकॉर्डिंग, स्नोबॉल के अकॉर्डिंग। अब who is Snowball? So Snowball is also a pig. Snowball the pig who challenges Napoleon for control of Animal Farm after the rebellion. ठीक है, रेबेलियन के बाद दो कैरेक्टर बन के आते हैं, एक का नाम है क्या, नेपोलियन, एक का नाम है स्नोबॉल। बोथ आर पिग्स, पिग है। ठीक है, और अगर देखा जाए तो इसका जो कैरेक्टर है स्नोबॉल का किस पे बेस्ड किया गया यहाँ पर, लियोन ट्रोट्स्की के ऊपर। ठीक है, सो लियोन ट्रोट्स्की के बारे में बात की जाए तो ये कौन थे, तो ये भी जाहिर सी बात है उसी के समकालीन थे। ठीक है, मार्क्स, मार्क्सिज्म पे विश्वास करते थे, मार्क्सवादी थे। ठीक है, चलो तो ये थे लियोन ट्रोत्स्की या ट्रोत्स्की, जो भी इसको प्रोनाउंस करें हम सब। स्नोबॉल इज इंटेलिजेंट, तो इसका कैरेक्टर कैसा दिया गया यहाँ पर, इंटेलिजेंट है, ये एक पैशनेट कैरेक्टर है, इलोक्वेंट है and less subtle and devious than his counterpart Napoleon. देखा जाए तो ये थोड़ा ज़्यादा अच्छा कैरेक्टर है, मीन्स इसके अंदर जो अच्छाई है ये थोड़ी ज़्यादा है और इसके अंदर बुराई थोड़ी ज़्यादा है।
Snowball seems to win the loyalty of the other animals and cement his power. देखो, जो रॉयल्टी के बारे में बात करेंगे तो अक्सर होता है ऐसा कि एक रेबल कंप्लीट हुआ, एक कोई झगड़ा कंप्लीट हुआ, तो उसके बाद अक्सर दो पार्ट्स बन के आते हैं, ठीक है। एक अच्छा कैरेक्टर उभरता है, एक बुरा कैरेक्टर उभरता है। आमतौर पे बुरा कैरेक्टर जो होता है, बैड कैरेक्टर जो होता है, नेपोलियन टाइप का, उसके पास पावर होती है, उसके पास उसकी आर्मी होती है, बट जो जनता होती है, जो पब्लिक होती है, वो कहीं और जाना चाहती है। तो इस कहानी में animal farm में वो इंसान कौन है, उस इंसान का रोल प्ले कर रहा है यहाँ पर स्नोबॉल। आगे बात की जाए तो यहाँ पर एक और कैरेक्टर हमें देखने को मिलता है जिसका नाम है बॉक्सर। ठीक है, बॉक्सर कौन है? So Boxer is a cart horse, एक घोड़ा, whose incredible strength, dedication and royalty play a key role in the early prosperity of Animal Farm and the later completion of the windmill. Okay, so यहाँ पर बॉक्सर के बारे में बात की जाए तो ये एक डेडिकेटेड पर्सन है, डेडिकेटेड एनिमल है। इसका लॉयल्टी जो है, जो इसकी लॉयल्टी क्या करती है कि की रोल प्ले करती है animal farm की प्रोस्पेरिटी में। इसका जो शुरुआत, जो कहानी जब बढ़ता है धीरे धीरे, तो उस कहानी को बढ़ाने के पीछे इसमें बॉक्सर का बहुत बड़ा योगदान होता है। Quick to help but rather slow witted, Boxer shows much devotion to Animal Farm's ideals but little ability to think about them independently. Means Boxer एक ऐसा कैरेक्टर है जो बिलीव करता है दूसरे के ऑर्डर्स को मानने में ना, दूसरे के ऑर्डर्स को ये मानना ज़्यादा बिलीव करता है, अपने डिवोशन को दिखाता है animal farm के प्रति, बट ये कुछ ऐसा इंसान नहीं है जो बहुत ज़्यादा सोचे किसी चीज़ के बारे में। He naively trusts the pigs to make all his decisions for him. His two mottos are, I will work harder and Napoleon is always right. ठीक है, सो बॉक्सर एक ऐसा, आप कह सकते हो कि बॉक्सर एक पावरफुल कैरेक्टर है इस प्ले में। ठीक है, हर कहानी, हर सीरियल, हर मूवी में आप देखते हो कि एक पावरफुल कैरेक्टर रहता है, बट वो किसी दूसरे के अंडर काम करता है। ठीक है, तो दूसरे के अंडर काम करता है, दूसरे उसका मिसयूज करते हैं। तो ये जो है पिग्स के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करता है, पिग्स मीन्स स्नोबॉल हो गया, नेपोलियन हो गया, और बॉक्सर के दो बड़े अच्छे प्यारे प्यारे मोटोज है जिससे रखता होगा। एक मोटो है इसका I will work harder, I will work harder, ये किसका एक मोटो है। दूसरा मोटो इसका यहाँ पर दोस्तों Napoleon is always right. Means Napoleon के ऊपर उसको बहुत ज़्यादा ट्रस्ट है और ये हमेशा कहता है कि ये जो है और भी कठिन परिश्रम करेगा, ये और भी ज़्यादा मेहनत करेगा, और नेपोलियन जो होता है हमेशा करेक्ट है, वो कभी झूठ गलत हो ही नहीं सकता। ठीक है, ये इसके टू मोटोज ऑफ लाइफ है किसके, बॉक्सर के। और बॉक्सर कौन सा जानवर है दोस्तों, एक कार्ट हॉर्स है, एक घोड़ा गाड़ी जिसको हम कहते हैं, गाड़ी खींचने वाला एक घोड़ा है। चलो आगे एक और यहाँ पे कैरेक्टर अगर हम देखें यहाँ पर, जिसका नाम क्या है दोस्तों यहाँ पर स्क्यूलर है। स्क्यूलर का कैरेक्टर क्या है, ये भी एक पिग है। Squealer is also a pig who spreads Napoleon's propaganda among the other animals. इसका काम क्या है, ये जो नेपोलियन का प्रोपेगेंडा है, जो, अ, नेपोलियन का प्रचार प्रसार करता है, जो नेपोलियन, अ, नेपोलियन के थॉट्स हैं उसको पूरे पब्लिक के बीच में ये फेमस करता है, उसके बारे में लोगों को बताता है, उससे के पास समर्थन, समर्थक ले आता है। ये सारी जो काम होता है वो किसका यहाँ पर स्क्यूलर का है। Squealer justifies the pigs monopolization of resources and spreads false statistic pointing to the farm success. मतलब क्या है, ये स्क्यूलर देखो वहां पे सिंपल सी बात थी, जब नेपोलियन के हाथ में पूरी पावर आ जाती है तो वहां पे क्या करता है, वो मोनोपोलाइज कर देता है, ठीक है, चीजों को मतलब सिर्फ पिग्स के अंतर्गत उन चीजों को वहां पे डाल देता है। ओके, आगे क्या होता है, तो स्क्यूलर जो है इसको उसके पक्ष में बोलता है क्यों मोनोपोलाइजेशन, आ, इंपॉर्टेंट है, why monopolization is important. Now second thing is, और ये पूरे के पूरे फार्म में कि, अ, अदर एनिमल्स फिर से रिबेल ना कर दे, उसकी ये गलत जानकारी को फैलाता है। Orwell uses Squealer to explore the ways in which those in power often use rhetoric and language to twist the truth and gain and maintain social and political control. So आप ये समझ सकते हो कि द कैरेक्टर ऑफ स्क्यूलर बहुत ही एक तरीके से देखा जाए, एक पिक को ना लेकर आप जो भी कैरेक्टर इसमें पढ़ना या जब भी इसकी कहानी डिस्कस करेंगे तो थोड़ा उसको मॉडर्न वे में उसको लेकर हमें चलना पड़ेगा। मॉडर्न वे में चलने का मतलब क्या हुआ, जैसे कि हमने नेपोलियन को देखा, स्नोबॉल को देखा, आप सब रिलेट कर पा रहे हो कि कौन सा कैरेक्टर है आज के टाइम पीरियड में, या कभी किसी, अ, वर्क में, कभी किसी बुक, कभी किसी मूवी में आपने देखा होगा तो वो सब कौन से थे। बॉक्सर को आपने जज कर लिया। स्क्यूलर एक ऐसा कैरेक्टर है जो, अ, दिखाता है कि जो सत्ता के शीर्ष पे बैठे हुए लोग होते हैं, the people who are, uh, ruling over the country, how misuses their power, वो अपने पावर्स की कैसे मिसयूज करते हैं, कैसे, तो दे, uh, uh, hetero, use rhetoric and, uh, and, uh, hard language. वो ऐसी ऐसी बातों का यूज करते हैं, चीज़ों को ऐसे घुमा फिरा के कहते हैं कि सच अगर जैसे सच है तो सच को वो ट्विस्ट करके बताएंगे आपके सामने कि आप उन्होंने सच को बोल भी दिया, बट जो सच से होने वाला जो निगेटिव इम्पैक्ट था वो खत्म हो जाएगा और उनका पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिकल उनका गेन होगा। कुल मिलाकर स्क्यूलर के थ्रू जॉर्ज ऑरवेल इस फैक्ट को आपके सामने रिप्रेजेंट कर रहे हैं।
आगे बात की जाए तो एक है यहाँ पर कैरेक्टर है ओल्ड मेजर। ओल्ड मेजर भी एक पिग ही है, ठीक है, ओल्ड मेजर कैरेक्टर भी है। The prize winning boar whose vision of a socialist utopia serves as the inspiration for the rebellion. अभी तक तो हमने देखा कि रिबेलियन के बाद क्या होता है, तो रिबेलियन स्टार्ट कैसे हुआ? तो रिबेलियन स्टार्ट होने के पीछे का जो रीजन था वो क्या था? ओल्ड मेजर। ओल्ड मेजर कौन है गाइस यहाँ पर? तो ओल्ड मेजर, ओल्ड मेजर यहाँ पर एक बोर, बोर मीन्स पिग ही होता है, उसका अलग अलग वो होता है ना वेराइटी, जो ब्रीड्स होते हैं पिग्स की। सो एक प्राइज विनिंग बोर था whose vision of a socialist utopia, जो चाहता था कि एनिमल फार्म किस तरीके से बिहेव करे, एनिमल फार्म में क्या आ जाए, सोशलिज्म आ जाए, ठीक है, और यहाँ पर यूटोपिया कॉन्सेप्ट लागू हो जाए, सभी लोग यहाँ पर खुश रहें। ये जो इसका कॉन्सेप्ट था, जो इसका विजन था, serves as the inspiration for the rebellion. कैसे रिबेलियन स्टार्ट होता है, तो उसके पीछे का जो इंस्पिरेशन है वो कौन है? ओल्ड मेजर है। 3 days after describing the vision and teaching the animals the song Beast of England, Major dies, leaving Snowball and Napoleon to struggle for control of his legacy. मतलब ओल्ड मेजर की डेथ हो जाती है। 3 दिन तक ओल्ड मेजर जो है सभी लोगों को समझाता है। देखो ऐसे समझो आप, old Major is a king, इसके दो मंत्री, एक का नाम है नेपोलियन, ओके, और एक का नाम क्या है, स्नोबॉल, ठीक है। सो इस ओल्ड मेजर जो है ये गुड है, अच्छा आदमी है, ठीक है, ये सोशलिज्म में बिलीव करता है, ये जो है मोनोपोली को खत्म करना चाहता है, ये चाहता है कि यूटोपिया आ जाए, ठीक है। स्नोबॉल को मैं दूंगा 2 प्लस और नेपोलियन को मिलेंगे यहाँ पर प्लस माइनस। मीन्स नेपोलियन थोड़ा बैड कैरेक्टर है, स्नोबॉल थोड़ा गुड कैरेक्टर है, बाकी हैं दोनों पिग ही। तो ओल्ड मेजर जो है स्टार्ट करता है उस रेबेलियन को उस एनिमल फार्म में। ये जो है आ, लोगों को जो वहां पे आ, लोग नहीं एनिमल्स को क्या करता है, अपना विजन बताता है, विजन डिस्क्राइब करता है कि व्हाट इज यूटोपिया, यूटोपिया क्या है, कैसे आप सोशलिज्म ला सकते हो, एक सोशलिस्ट एनिमल फार्म हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। एनिमल्स को गाना गाना सिखाता है, बीस्ट ऑफ इंग्लैंड, ये सारी चीजें ये बताता है। After that Major dies, Major की वहां पर क्या हो जाती है दोस्तों, मृत्यु हो जाती है। और leaving Snowball and Napoleon to struggle for control of his legacy. तो जो लीगेसी ओल्ड मेजर बना के गए हैं उसको किसके हाथों में दे देते हैं, स्नोबॉल और नेपोलियन के, ठीक है।
ऑरवेल बेस्ड मेजर, जो मेजर का जो कैरेक्टर है, on both the German political economist Karl Marx and the Russian revolutionary leader Vladimir Ilyich Lenin. So basically दो नाम आपने बहुत बार सुना होगा, एक नाम है लेनिन और एक है कार्ल मार्क्स, ठीक है। सो इन दोनों को मिक्स किया, अ, जॉर्ज ऑरवेल ने, और दोनों कॉन्सेप्ट को मिक्स करके उन्होंने किसको बनाया, ओल्ड मेजर के कैरेक्टर को, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, और इन्होंने जॉर्ज ऑरवेल में डायरेक्ट शेर को नहीं इंट्रोड्यूस करवा दिया कि शेर आ गया है, अब यहाँ पे लॉयन जो है जंगल का राजा होता है तो ये भी यहाँ का राजा होगा, डिक्टेटर होगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये बेसिकली सारे कैरेक्टर्स को किस तरीके से इंट्रोड्यूस करवा रहे वो इम्पोर्टेंट है। आपको ये जानना चाहिए कि किस कैरेक्टर को इन्होंने किस आधार पे किसके हिसाब से बेस किया है, ठीक है। जैसे नेपोलियन के कैरेक्टर था लेनिन का, ठीक है, उसके बाद स्नोबॉल जो था उसका काउंटर पार्ट था। ओल्ड मेजर अभी आपने देखा यहाँ पर कार्ल मार्क्स और लेनिन दोनों के कॉन्सेप्ट को मिक्स करके इन्होंने यहाँ पर डाला। आगे देखते हैं तो नेक्स्ट कैरेक्टर यहाँ पर आपके सामने आएगा क्लोवर। क्लोवर क्या है, एक यहाँ पर फीमेल हॉर्स है, ठीक है। बॉक्सर क्या था, मेल हॉर्स था, ये यहाँ पे फीमेल हॉर्स है। A good hearted female cart horse and Boxer's close friend, she is a close friend of Boxer, ठीक है। Clover often suspect the pigs of violating one or another of the seven commandments, but she repeatedly blames herself for misremembering the commandments. देखो बड़ी प्यारी, अ, कैरेक्टर क्लोवर का भी यहाँ पर कैरेक्टर है। जब कभी आपको बुक पढ़ोगे पूरा तो जानोगे क्लोवर का कैरेक्टर मतलब कितने अच्छे से मिस्टर ऑरवेल ने इसको, जॉर्ज ऑरवेल ने इसको डेवलप करवाया, ठीक है। क्लोवर एक ऐसी कैरेक्टर है, सी न्यूज, वो जान रही है कि जो पिग्स हैं, नेपोलियन हो गया, स्नोबॉल हो गया, फिर जो अदर पिग्स हैं वो सेवन कमांडमेंट्स को वायलेट कर रहे हैं, ठीक है। बट उसको ऐसा क्या लगता है कि नहीं नहीं वो तो भाई डिक्टेटर है यहाँ का, वो तो राजा है, वो कैसे इसको वायलेट कर सकता है, जरूर मैं ही, अ, मुझे, मैं कमांडमेंट्स को भूल चुकी हूँ। अच्छा कमांडमेंट्स देख रहे थे एक बार हम, देखो ये सेवन कमांडमेंट्स हैं आपके सामने, सेवन कमांडमेंट्स, बड़े प्यारे प्यारे कमांडमेंट्स हैं, ध्यान दीजिएगा इसको, पहले इसको देखते हैं फिर आगे आते हैं कैरेक्टर्स के ऊपर। पहला कमांडमेंट है whatever goes upon two legs is an enemy, means जो कुछ भी अपॉन टू लेग्स, दो पैरों पे चलता होगा, इज एन एनिमी, वो हमारा दुश्मन होगा। Whatever goes upon four legs और हैज विंग्स इज अ फ्रेंड, और जो कोई सा भी चीज होगा गोज अपॉन, वॉक करता हो किस पे, फोर लेग्स से, और हैज विंग्स या जिसके पास क्या हो, पंख होंगे, वो दोस्त होगा, ठीक है।
No animal shall wear clothes, कोई सा भी जानवर कभी भी कपड़े नहीं पहनेगा। No animal shall sleep in a bed, कोई भी एनिमल कहाँ बेड पे नहीं सोएगा। No animal shall drink alcohol, कोई भी एनिमल अल्कोहल नहीं पिएगा। No animal shall kill any another animal, कोई दूसरे एनिमल की जान नहीं लेगा। All animals are equals. Basically ये सेवन कमांडमेंट्स हैं। ये कुल मिला के आप ये कह सकते हो कि ये वही चीजें थी जिसके लिए एनिमल्स ने क्या किया, अपना उसको स्टार्ट किया, रेबेलियन को स्टार्ट किया, ठीक है। तो ये आप इसको यहाँ पे धर्म उपदेश कह सकते हो या इनको आज्ञा कह सकते हो, धर्म उपदेश, या फिर उनका जो कॉन्सेप्ट ऑफ लिविंग कह सकते हो, जो उनके रूल्स या लॉ समझ सकते हो। मोगली आपने देखा होगा जरूर से भाई, सभी लोगों को मोगली की स्टोरी याद होगी। तो उसमें एक लॉ था कि जब जंगल में सूखा पड़ेगा तो सभी एनिमल्स एक जगह पानी पीने जुटेंगे, ठीक है। तो जब सभी जानवर पानी पीने वहां जुटेंगे तो उस दौरान कोई किसी जानवर को नहीं मार सकता, ठीक है। वो वहां पे मोगली अपना उसका था, रुडयार्ड किपलिंग का द जंगल बुक का कॉन्सेप्ट था, ठीक है। अब यहाँ पर जॉर्ज ऑरवेल के animal farm के सात कॉन्सेप्ट थे और सात कॉन्सेप्ट में यहाँ पर ध्यान दीजिएगा नंबर सिक्स जो कमांडमेंट, उसमें साफ कहा जाता है कि no animal shall kill any other animal, कोई दूसरे जानवर को नहीं मारेगा, ठीक है। जो भी चीज दो पैरों पे चलती होगी दुश्मन है, जो भी चीज चार पैरों पे चल रही है या उसका पंख हो दोस्त है। कोई एनिमल कपड़े नहीं पहनेगा, कोई एनिमल शराब नहीं पिएगा, कोई एनिमल बेड पे नहीं सोएगा, या कोई एनिमल दूसरे जानवर को नहीं मारेगा, और सभी जानवर क्या हमारे लिए इक्वल होंगे। ये आपके सेवन कमांडमेंट्स हैं जॉर्ज ऑरवेल के इस वर्क के, बड़े प्यारे हैं, आप इसको याद कर सकते हो, ठीक है। चलिए सो क्लोवर के बारे में बात करें तो क्लोवर जो है उसको पता चलता है कहीं से कोई पिग जो है बेड पे सो रहा है, कोई पिग जो है अल्कोहल ड्रिंक कर रहा है, कोई एनिमल्स के साथ दोस्ती कर रहा है, बट उसे क्या लगता है, क्लोवर इतनी कॉन्फिडेंट कैरेक्टर यहाँ पर नहीं है कि उसे ये विश्वास रहे कि जो वो कह रही है, जो वो सोच रही है वो यहाँ पर सच है। कुल मिला के आप इसको ऐसे समझोगे। आगे देखिए तो मोजेस नाम का एक कैरेक्टर है और मोजेस क्या है कि यहाँ पर रेवन है, ठीक है। The tame raven who spreads stories to of sugar candy mountain. अब इसका देखो भाई अलग ही कॉन्सेप्ट चल रहा है इस रेवन का, ठीक है। ये क्या है, आ, ये एक रेवन जानते हो ना, एक जो ब्लैक क्रो होता है, कौवा होता है, उसको हम सब रेवन कह देते हैं। तो रेवन का कॉन्सेप्ट क्या है कि ये भाई उड़ उड़ के चारों तरफ गाना गाता है कि भाई एक शुगर केन माउंटेन है, एक माउंटेन किसका है, शुगर कैंडी का माउंटेन है, the paradise to and which animals supposedly go when they die. तो यहाँ पर क्या मतलब हुआ कि ये बताता है कि जब लोग मरेंगे, मतलब जब एनिमल्स की डेथ होगी तो एनिमल्स कहाँ जाएँगे, उसी शुगर केन माउंटेन पे जाएँगे। ये इसका यहाँ पर कॉन्सेप्ट है किसका, मोजेस का। मोजेस सब, सब जगह जो काला कौवा है ये जाके यही बताता है कि हमारे डेथ के बाद हम सब कहाँ जाएँगे, वो शुगर कैंडी माउंटेन पे जाएँगे। ठीक है, ये इसका आगे पैराडाइज चल रहा है। Moses plays only a small role in Animal Farm, but Orwell uses him to explore how communism exploits religion as something with which to pacify the oppressed. ठीक है, देखो इसका तो जॉर्ज ऑरवेल ने जितने भी कैरेक्टर दिए कोई ऐसे मजे के लिए नहीं डाला इन्होंने, सारी चीजों के पीछे इनका अपना रीजन था, गुड रीजन था, उसे इन्होंने अक्स-, अ, बताया कि चीजें कैसे काम करती है। ठीक है, तो ये आपके सामने यहाँ पर हो गया मोजेस। आगे देखो तो एक कैरेक्टर है किसका, मोली का, the vain flightily mare who pulls Mister Jones carriage. यहाँ पर मेयर है, मीन्स ये भी क्या है, मेयर है, एक फीमेल हॉर्स है, ठीक है, घोड़ी का कैरेक्टर है जो क्या काम करती है, who pulls Mister Jones carriage, जो मिस्टर जॉन के कैरिज को पुल करती है। ठीक है, मतलब ये, अ, उसको पुल करने का काम इसका है। Molly craves the attention of human beings and loves being groomed and pampered. तो ये क्या है जो मोली क्रेव्स, इसको जो है मोली को अच्छा लगता है ह्यूमन बींग्स के ऐसे, आ, आ, उसको पाकर, अटेंशन को पाकर, और जब लोग इसे क्या करते हैं आके इसको, इसकी मतलब इसको नहीं, जो घोड़ों को सहलाना होता है, उसको लाड प्यार करना होता है, तो जब वो इस ह्यूमन बींग्स का करते हैं तो इसे बड़ा अच्छा लगता है। She has a difficult time with her new life on Animal Farm as she misses wearing ribbons in her mane and eating sugar cubes. She represents the petite, uh, bourgeoisie that fled from Russia a few years after the Russian Revolution. ठीक है, कुल मिला कहने का मतलब अब भाई एनिमल फॉर्म में रिबल हो गया, मिस्टर जोन्स इसको निकाल देते हैं। अब इसको मिस्टर जोन्स के साथ अपने पुराने दिनों की याद आती है। ओके, नेक्स्ट कैरेक्टर है यहाँ पर दोस्तों बेंजामिन। बेंजामिन एक फुल्स कैरेक्टर है और, अ, बेंजामिन क्या है कि यहाँ पर डंकी है। अ, Benjamin the long lived donkey who refuses to feel inspired by the rebellion. इससे जब रिबेलियन की बातें होती है, ओल्ड मेजर बताते हैं, इससे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, ये इंस्पायर्ड नहीं होता है। Benjamin firmly believes that life will remain unpleasant no matter who is in charge. Benjamin का कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर है, ये बिल्कुल ही एक पेसिमिस्ट टाइप का इंसान, एक न्यूट्रल इंसान है, न्यूट्रल डंकी है। ये क्या कहता है कि देखो कोई भी चार्ज पे रहे, no matters either humans are ruling us और एनिमल्स, नो मैटर जो भी चार्ज में होगा मैं हमेशा दुखी ही रहूँगा।
जीवन हमेशा अनप्रेजेंट ही रहेगा। Of all of the animals on the farm, he alone comprehends the ch-, uh, changes that take place, but he seems either unwilling or unable to oppose the pigs. But मतलब इसको भी खास ये पिग्स के ये अपोज नहीं करता, या तो इसकी इच्छा नहीं है या तो फिर ये अनेबल होता है, ठीक है। बट कुल मिलाकर बातें यही होती है कि बेंजामिन कुछ करना नहीं चाहता है, ठीक है। नेक्स्ट कैरेक्टर यहाँ पर आपके सामने है, अ, एक मिनट उठ गया, एक, अ, लास्ट कैरेक्टर जो इम्पोर्टेंट, उसका नाम है दोस्तों म्यूरियल। ये एक गोट है who reads the seven commandments to Clover whenever Clover suspect the pigs of violating the prohibitions. ये देखो, ये बड़ी अच्छी बात है। अभी देखो मैंने आपको बताया क्लोवर के बारे में, क्लोवर को लगता है कि पिग्स जो है, अ, कमांडमेंट्स को तोड़ रहे हैं, तो क्लोवर के साथ रहती कौन, म्यूरियल। तो म्यूरियल क्या करती है, उसे बताती कि देखो ऐसा ऐसा कमांडमेंट है, तो पिग्स तोड़ नहीं रही, बस तुमने उसे अच्छे से याद नहीं किया, तुम उसे अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। अगला कैरेक्टर यहाँ मिस्टर जोन्स का है। मिस्टर जोन्स कौन है? The often drunk farmer who runs the manor farm. अब जो animal farm के बारे में बात करें उसका नाम क्या है? मेनोर फार्म। और मेनोर फार्म के मालिक का क्या नाम है दोस्तों? मिस्टर जोन्स है। The animals before the animals stage their rebellion and establish animal farm. So जो animal farm था उससे पहले उसका नाम क्या था? मेनोर फार्म था, उसका मालिक है mister Jones. Mister Jones is an unkind master who indulges himself while his animals lack food. He thus represents Tsar Nicholas II, whom the Russian, uh, Revolution ousted. ठीक है, तो रशियन रिवोल्यूशन है जिसको निकाला तो उसका नाम क्या दोस्तों? सार निकोलस था, जो मिस्टर जोन्स के द्वारा रिप्रेजेंट होते हैं। मिस्टर फ्रेडरिक कौन है? The tough steward operator of Pinchfield, a neighbouring farm based on Adolf Hitler. Mister Frederick कौन है? जो बगल में एक फार्म है उसका लीडर है। ये एडोल्फ हिटलर के ऊपर डिपेंड करता है। The ruler of Nazi Germany in nineteen thirties and forties, Mister Frederick proves an untrustworthy neighbour. Okay, चलो मिस्टर पिल्किंगटन कौन है? The easy going gentleman farmer who runs Foxwood, a neighbouring farm. Mister Frederick's bitter enemy Mister Pilkington represents the capitalist government of England and United States. अब यहाँ पे मिस्टर पिल्किंगटन कौन है? ये मिस्टर फ्रेडरिक के खिलाफ, अ, के बगल में फार्म चलाते हैं, ये यूएस और यूके के खिलाफ इनको दिखाया गया, ठीक है, माइनर कैरेक्टर है। मिस्टर विम्पर नाम का कैरेक्टर है, ठीक है, the human solicitor whom Napoleon hires to represent animal farm in human society. तो मिस्टर वेम्पायर, विम्पर का जो कैरेक्टर है उसका काम क्या है? एक सोलिसिटर, एक लॉयर है जिसको नेपोलियन हायर करता है ताकि इसको जो है दिखाया जा सके, ठीक है। animal farm की कंडीशन को ह्यूमन सोसाइटी में कौन रिप्रेजेंट करेगा? तो वो है mister Wimpy. Mister Wimpire's entry into animal farm community initiates contact between animal farm and human society, alarming the common animals.
आगे है कैरेक्टर्स, आगे कैरेक्टर्स कौन कौन से हैं? जेसी एंड, uh, ब्लू बॉल है जो दो, दो डॉग्स हैं, each of whom gives birth early in the novel. Napoleon takes the puppies in order to educate them. ठीक है, Jessie and Blue Ball. Minimus है the poet pig who writes words about Napoleon and pens the banners patriotic songs Animal Farm. Animal Farm to represent the earlier idealistic hymn Beast of England which Old Meader passes on to the others. ठीक है, तो मिनिमस नाम का आप कह सकते हो कि इनका राजकवि है इन जानवरों का, जिसने एक अच्छा सॉन्ग लिखा है, कौन सा? animal farm, animal farm, जो रिप्रेस किसको करता है? बीस्ट ऑफ इंग्लैंड को। चलिए, तो हमने 10 कमांडमेंट्स देख लिए, animal farm के थोड़ी बहुत चीज़ों को जाना, उसके कैरेक्टर्स के बारे में जाना। अब नेक्स्ट लेक्चर में जब हम मिलेंगे तो वहाँ हम सब डिस्कस करेंगे कि animal farm में और क्या-क्या चीज़ें हैं, मतलब उसकी कैरेक्टर्स हो चुके हैं, तो हम उस कल जो है उनकी कहानी को डिस्कस यहाँ से करना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, सो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर।